Hey guys I am Garosov from Masterclass इस वीडियो में आपको आंसर दूँगा अपने speed of electricity के question का मैंने question पूछा था कि electricity का speed कितना होता है अब धायमेरक में उस question को समझने के लिए मैं आपको चोटा सा एक example देता हूँ अब बस आपको इस example को उस question के साथ जोड़ना है शायद से आप खुद उस question का answer दे दोगे हम लोगे बच्पन में concept पढ़ते थे sound wave का अब मुझे उता sound wave क्या होता है जब मैं कुछ बोलता हूँ तो आपको सुनने में आता है तो मुझे उता हूँ जब sound wave medium से जाता कैसे है मतलब travel केसे करता है अपने देखा होगा जब मैं कुछ भी बोलता हूँ तो आजू बाजू वाले जो particles होते है वो actual मुह करते है क्या समझ मैं यहाँ पर कुछ बोल रहा हूँ और यहाँ पर कोई आतमी नहीं जो सून रहा है तो यह particle ऐसा ऐसे करता है वो उसके आगे वाले particle को धक्का देता है वो भी ऐसा ऐसे करता है वो उसके आगे वाले particle को धक्का देता है और यह disturbance है वो यहाँ तक पहुचता है और इसको हम लोग बोलते वेव तो wave जो होता है उसको मैं और एक नाम दूँगा signal तो signal यहां से यहां पर पहुचा एकदम जल्दी में लेकिन यह particle यहां से यहां पर पहुचा ही नहीं वो तो आगे जाके वापस आ गया था तो particle यहां पर travel नहीं कर रहा है कौन travel कर रहा है? signal अब सेम फेनोमेना होता है अपने speed of electricity equation में जैसे ही मैंने बल्ब जलाने के लिए अपना switch दबाया था बल्ब instantly जला था क्यों? क्योंकि यहां पर देखो यहां पर speed of electron से कोई लेना देना ही नहीं है जैसे ही मैं switch दबाता हूँ एक electric field generate होता है और electric field को हम लोग बोलेंगे signal तो जो signal generate होता है वो travel करता है speed of light से और वही होता है electromagnetic waves जिसको हम लोग बात में depth में पढ़ लेंगे और धायन में रखना speed of light approximately होता है 3 lakh km per second इतना speed होता है इसलिए वो instantly जलता है तो धायन में रखना इस question में speed of electricity equation में दो पार्ट है एक होता है electron का drift velocity जो कि बहुत ही कम होता है और दुसरा होता है signal का speed जो होता है electromagnetic waves का speed और जो होता है approximately speed of light के बराबर इसलिए जब मैं switch दबाता हूँ instantly bulb जलता है क्योंकि वो signal के speed से travel करता है I hope मेरा answer आपको समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा मैं actual इसका answer लंबा answer मैं आपको बाद में मेरे class में दूँगा आपने live streaming lecture में दूँगा जल्दी में आपके लिए दूसरा question भी लेके आऊँगा तब तक के लिए bye bye and welcome to master class